मार्केटिंग जीनियस, रिस्क टेकर, नेगोसियेशन मास्टर, शेर मार्केट एक्सपर्ट ये सारे नाम है उस तेंथ पास इंसान के जिसने दुनिया को बता दिया कि हाववर्ड, स्टैन्फर्ड, ऑक्सवर्ड, यहाँ जाए बिना भी दुनिया का टॉप बिजनस्मैन बन जिनको हम धीरुबाई अंबानी के नाम से जानते हैं धीरुबाई अंबानी ने इंडिया में बिजनस के और बिजनस्मैन के माइने को बदल दिया आज उनका बिर्थटे है आज उनका जनम दिन है तो उनके जनम दिन पे मैं आपके साथ शेर करने वाला हूँ उनकी जो हर किसी के काम के हैं, चाए आप स्टूडेंट है, चाए आप जॉब करे हैं, या बिजनस कररे हैं, ये लाइफ लेसेंस आपके हमेशा काम आने वाले हैं. धिरुभाई अंभानी का दिया पहला लाइफ लेसें, जो सपने देखने की हिम्मत करते हैं, वो पूरी दुनिया को जीत सकते हैं धीरुबाई अंबानी जब छोटे थे 12-13 साल के थे तब से ही सपने देखने की हिम्मत कर रहे थे अभी स्कूल में ही थे उन्होंने सपना देखा अपने पाउं पे खड़े होने का और स्कूल के बाद पकोड़े बेचने शुरू कर दिये उसके बाद सपना देखा इंडिया से बाहर जाके जॉब करने का इंडिया से बाहर गए येमिन गए वहाँ जाके जॉब की अभी जॉब करते दो साल ही हुए थे एक और बड़ा सपना देखा कि वापिस इंडिया जाके अपना बिजनस करना है इंडिया वापिस आए 1962 में अपने चचेरे भाई के साथ Reliance Commercial Corporation मनाई सपने देखते गए आगे बढ़ते गए धीरु भाई ने सपने देखने की हिम्मत की और उसी हिम्मत कर नतीजा है कि वो सपनों को हकीकत में बदल सके आप भी हिम्मत करो सपने देखने की और हिम्मत करो उन सपनों को पूरा करने की क्योंकि हर चीज की शुरुआत हमेशा सपनों से ही होती है कोई भी बड़ी चीज पहले किसी का सपना था तो सपने देखने की हिम्मत करो क्योंकि जो सपने देखने की हिम्मत करता है वो पूरी दुनिया को जीट सकता है दीरुबाई अमबानी का दिया दूसरा लाइफ लेसन कठिन समय में भी अपने लक्ष को मत छोड़िये और विपत्ती को अफसर में बदलिये दोस्तों आपको क्या लगता है दीरु भाई अमानी के सफर में उनको प्रॉब्लम्स नहीं आई होगी बहुत प्रॉब्लम्स आई लेकिन वो विनर की तरह वो चैंपिन की तरह वो लीडर की तरह वो अचीवर की तरह लगे रहे 1965 में उनकी पार्टनर्शिप तूट गई जिसके साथ बिजनस शुरू किया वो अलग हो गया लेकिन हिम्मत नहीं हारी निराश नहीं हुए और स्पीड के साथ और फोकस के साथ लगे रहे 1966 फैक्टरी बना रहे अपनी पहली फैक्टरी रूपी की वैल्यू कम हो गई सारे खर्चे कही गुना बढ़ गए लेकिन अपने गोल्स पे अपने ड्रीम्स पे पूरा विश्वास्ता अब प्रड़क्ट लॉंच कर लिया अब प्रड़क्ट को मार्केट में लेके जाना है पुराने प्लेयर्स जो मार्केट के शैंशा बैठे उन्होंने तंग नहीं किया होगा उन्होंने पूरी कोशिश की मार्केट में ना आए Wholesalers ने भी leaders की बात मानी और उनके product को market में आने से रोका उनके product को नहीं बेचा लेकिन वो solution ढूंडते रहे Health की वह तरफ से भी challenge आए 1986 में उनको paralysis attack हो गया देखो सरकार की तरफ से, परिवार की तरफ से, health की तरफ से, wealth की तरफ से problems आती रही लेकिन वो problems को face करते गए, उनको opportunities में बदला, उनसे सीख के क्योंकि उनको पता था, ना संघर्ष, ना तकलीफ, तो क्या मज़ा है जीने में बड़े-बड़े तुफान थम जाते हैं, जब आग लगी हो सीने में दोस्तो, problems हर किसी की life में आती है, मेरी life में, आपकी life में, सबकी life में आती है लेकिन जो लोग problems की वज़ा से, अपने goal से पीछे नहीं हटते, जो लोग problems में से सीख कर उनको opportunity, सीखने की opportunity बना देते हैं, सीखने का मौका बना देते हैं, सफलता उनी लोगों के पाउँ चूती है इसलिए धीरुबाई अमबानी की बात याद रखें, कटिन समय में भी अपने लक्षय को मत छोड़िये और विपत्ति को अवसर में बदलिये दोस्तो धीरुबाई अमबानी का third life lesson, विवपार की जानकारी, risk लेने से आती है knowledge का सबसे बड़ा source, risk ही होता है धीरुबाई अमबानी को risk taker ऐसे ही नहीं का जाता अप उनकी life को study करो, life को देखो, आपको नजर आएगा कि वो risk लेते गए जैसे जैसे risk लेते गए, उनकी confidence, उनकी growth और उनकी knowledge बढ़ते गए जिसके साथ risk का size बढ़ता गया पहले country छोड़के बाहर जाने का risk, उसके बाद अपनी job छोड़के वापिस आके business करने का risk spices की trading कर रहे थे, masala की trading कर रहे थे, लेकिन देखा yarn की trading करनी चाहिए उसमें ज़्यादा फाइदा है अपनी line को बदलने का risk, लोग हिमत नहीं करते उसके बाद देखा factory लगाई जा सकती है, अपनी manufacturing करी जा सकती है, factory लगाने का risk उस time पे, उस दौर में उसके बाद 91 में उन्होंने देखा petrochemicals, petrochemicals का plan लगाया, 95, communication field में, reliance communication, 98, reliance gas, risk लेते गए, आगे बढ़ते गए दोस्तों धीरुबाई अमानी उन्होंने से नहीं थे, जो किनारे पे और बैट कर नजारे देखेंगे, वो उन्होंने से थे, जो तुफान के बीच में अपनी कष्टी लेके जाएंगे, लहरों से लड़ते हुए, लहरों से सीखेंगे, और विजेता की तरह बहार आएंग धीरुबाई अमानी का फोर्थ लाइफ लेसन, बड़ा सोचो, जल्दी सोचो, आगे सोचो, विचारों पर किसी का अधिकार नहीं होता। अवे पहले कभी नहीं हुआ था पर उन्होंने किया और उसका नतीज़ा ये निकला कि उस वक्त 58,000 अथावन हजार इंवेस्टर्स आगे आए जो अपने आप में एक रिकॉर्ड था धीरुबाई अंबानी की इसी सोच की वज़े से Reliance Industries हमेशा अपने Competitors से एक कदब आगे रही और इंडिया की वो पहली Company बनी जो Fortune 500 यानि World की Top 500 Companies में शामिल हुई इसी सोच को मुकेश अमानी ने भी अपनाया जब उन्होंने जियो लॉंच किया तो Data Usage में जियो का Rank 155 था लेकिन अब वो Rank 1 हो गया सबसे आगे हो गया दोस्तो ये एडवाईस बिजनस के शेहनशा ने Bollywood के शेहनशा को दी मैं कुछ दिन पहले अमिताब बचन का एक Interview देख रहा था जिसमें उन्होंने बताया कि जब वो Politics में थे उनको Problems आ रही थे उनको Challenges आ रहे थे तब धीरू भाई ने उनको Advise किया कि तुमको जो आता है वो तुम करो अमिताब तुमारा काम Entertain करना है मनरंजन करना है तुम एक Actor हो तुम एक अभिनेता हो नेता नहीं और अमिताब ने उनकी Advise मानी दोस्तो धीरू भाई ने भी हमेशा वो किया जो उनको आता था उनको आता था Business Manage करना Entrepreneurship करना उनको आता था दुनिया को मुठी में करना और ने कर ली दुनिया मुठी में तो दोस्तो ये थे पांच important life lessons जो हम धीरू भाई अमानी की life से सीख सकते हैं और अपनी जिंदगी में कहीं ना कहीं किसी ना किसी lesson को use कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं दुरू भाई अमानी की life ने बहुत लोगों को बहुत कुछ सिखाया लोगों को सपने देखने सिखाया लोगों को डटे रहना सिखाया लोगों को रिस्क लेना सिखाया लोगों को आगे बढ़ना सिखाया लोगों को focus सिखाया तो दोस्तो इस महान इंसान के बर्द्टे पे उनके जनम दिन पे ये थी मेरी तरफ से एक छोटी सी ट्रिब्यूट अच्छी लगी हो तो लाइक दबा देना और साथ में कमेंट्स में उनके बारे में जरूर लिखना और आप चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं so that notifications आपको मिलती रहें ऐसी और वीडियो आप तक पहुंचती रहें तो अगर धीरुबाई की लाइफ ने आपको inspire किया तो दूसरों को भी inspire जरूर करें इस वीडियो को facebook और whatsapp पे share जरूर करें फिर मिलिंग अगली वीडियो में और motivation के साथ और inspiration के साथ till then stay blessed, stay inspired and I love you all